नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pk News पर। दोस्तों, बर्थडे बॉय David Warner और रिद्धिमान साहा की शतकीय साझेदारी के बाद राशिद खान की बेहतरीन गेंदबाजी के दम पर सनराइजर्स हैदराबाद ने दिल्ली कैपिटल्स को 88 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया। इस जीत के साथ ही हैदराबाद प्लेऑफ की अपनी उम्मीदों को जिंदा रखने में कामयाब हो गई है। वहीं दिल्ली को प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की करने के लिए हैदराबाद पर हर हाल में जीत की जरूरत थी, मगर इस हार ने उसका इंतजार बढ़ा दिया है। हैदराबाद ने दिल्ली के सामने 220 रनों का विशाल स्कोर रखा और इस बड़े स्कोर के सामने दिल्ली ने पहले ही घुटने टेक दिए। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरे David Warner की टीम ने निर्धारित ओवर में 2 विकेट के नुकसान पर 219 रन बनाए। जवाब में दिल्ली 131 रन पर सिमट गई। 27 अक्टूबर को अपना 34वां जन्मदिन मना रहे वार्नर ने 34 गेंदों पर 66 रन की और साहा ने 45 गेंदों पर 87 रन की आतिशी पारी खेली। विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स की शुरुआत काफी खराब रही और पारी की तीसरी गेंद पर ही एनरिच नॉर्किया ने शिखर धवन को David Warner के हाथों कैच करवाकर गोल्डन डक करके दिल्ली को पहला झटका दे दिया। खिताब की प्रबल दावेदार मानी जा रही दिल्ली अभी धवन के झटके से उबर भी नहीं पाई थी कि संदीप शर्मा ने मार्कस स्टोइनिस को भी वार्नर के हाथों कैच करवाकर दिल्ली को 14 रन पर ही दूसरा झटका दे दिया। इसके बाद रहाणे और शिमरोन हेटमायर के बीच एक अच्छी साझेदारी बनती नजर आ रही थी कि राशिद खान ने अपने ओवर के पहली ही गेंद पर हेटमायर को बोल्ड कर दिया। हेटमायर 16 रन ही बना पाए। इसी ओवर की पांचवी गेंद पर राशिद ने रहाणे को 26 रन के निजी स्कोर पर एलबीडब्ल्यू करके दिल्ली को 55 रन पर चौथा करारा झटका दे दिया। दिल्ली को 78 रन पर Shreyas Iyer के रूप में पांचवा झटका लगा। अय्यर 7 रन बनाकर पवेलियन लौटे। हालांकि इसके बाद ऋषभ पंत एक छोर पर टिके रहे, मगर दूसरे छोर पर उन्हें साथ नहीं मिल पाया और अक्षर पटेल, कागिसा रबाडा एक एक करके आउट हो गए। संदीप शर्मा ने पंत को 36 रन पर आउट करके दिल्ली को 8वां झटका दिया। कप्तान David Warner भी पहले बल्लेबाजी ही करना चाहते थे और टॉस हारने के बाद हैदराबाद को पहले बल्लेबाजी करने का ही न्योता दिया, जिसका फायदा वार्नर और सलामी बल्लेबाज रिद्धिमान साहा ने बखूबी उठाया। दोनों ने आतिशी बल्लेबाजी की। वार्नर और साहा के आगे दिल्ली के गेंदबाज बेबस नजर आए। पहले ओवर से ही दोनों बल्लेबाजों ने गेंदबाजों की धुनाई शुरू कर दी थी। 6 ओवर के पावर प्ले में बिना विकेट खोए हैदराबाद ने 77 रन बनाए। यह IPL 2020 में पावर प्ले में सबसे अधिक रन का रिकॉर्ड है। इससे पहले यह रिकॉर्ड राजस्थान रॉयल्स के नाम था। उसने किंग्स 11 पंजाब के खिलाफ एक विकेट पर 69 रन बनाए थे। वार्नर ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए 25 गेंदों पर अर्धशतक जड़ा। उन्होंने साहा के साथ शतकीय साझेदारी की। इस साझेदारी को 10वें ओवर की चौथी गेंद पर अक्षर पटेल ने वार्नर को आउट करके तोड़ा। वार्नर 34 गेंदों पर 66 रन बनाकर पवेलियन लौटे।
107 रन पर पहला झटका लगने के बाद साहा ने मनीष पांडे के साथ अर्धशतकीय साझेदारी की और पारी को 170 रनों तक पहुंचाया। नॉर्किया ने 15वें ओवर की तीसरी गेंद पर साहा को आउट करके हैदराबाद को 170 रन पर दूसरा झटका दिया। 2 विकेट गिरने के बाद मनीष पांडे का साथ केन विलियमसन ने दिया। पांडे 31 गेंदों पर 44 रन बनाकर नाबाद रहे तो विलियमसन 11 रन पर नाबाद रहे। दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की मैच, comment करके हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को हर IPL लवर के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें।